करन अर्जुन फिल्म की तर्ज पर ही शाहजहांपुर में भी दो भाई तालाब में डूबकर एक साथ मरते हैं और एक साल बाद दोनों भाई पड़ोस के घर में करन अर्जुन बनकर पुनर्जन्म लेते हैं और इस जन्म में भी दोनों भाई जुड़वा पैदा होते हैं। यह सच्ची कहानी है उत्तर प्रदेश के शाहजहांपुर जिले की खुटार कस्बे में 14 साल के दो भाई सौरभ सिंह सोनू सिंह अपनी भैंस चराने के लिए पड़ोस के खेतों में जाते हैं, जहां उनकी भैंस तालाब में चली जाती है, जिसे तालाब से बाहर निकलने के चक्कर में ही दोनों भाई उसी तालाब में डूब जाते हैं और डूबने से दोनों की एक साथ दर्दनाक मौत हो जाती है। एक साथ मौत की घटना सन 2010 की है। डॉट उस समय दोनों भाई सौरभ और उनकी उम्र लगभग 14 साल की होगी और दोनों भाइयों की मौत के ठीक एक साल बाद यानी कि सन 2011 में पड़ोस में ही पप्पू के घर दोनों भाइयों का जन्म होता है और वे भी जुड़वा भाई बनकर। इस तरह दोनों भाइयों के पुनर्जन्म की बात पर मोहर लग जाती है। पप्पू की शादी को आठ साल बीत जाते हैं, मगर कोई औलाद नहीं होती है। काफी दवाई करने के बाद भी, मगर जब दोनों भाई तालाब में डूब कर मरते हैं तब उसके एक साल बाद पप्पू के घर में दो जुड़वा बेटों का जन्म होता है। इससे साफ हो जाता है कि यह वही बच्चे हैं जो पाँच साल के हो गए हैं। दोनों भाई स्कूल जा रहे थे तो रास्ते में एक मकान को देखकर दोनों बातें करने लगे कि यह तो अपना ही मकान है, और लौट कर वापस आते हैं तो अपने घर पर जाते हैं और वहां पर मौजूद माँ-बाप को देखकर बताते हैं कि आप मेरे मम्मी पापा और हम आपके पिछले जन्म के बेटे हैं। आई यह सुनकर पूरा गांव चौंक जाता है। उसके बाद जब गांव में किसी को उनकी बात का एतबार नहीं होता है तो वे दोनों भाई अपनी पिछली जिंदगी की बातों को याद कर अपने मुंह से बताते हैं कि उनकी मौत कैसे और कहां हुई थी और उनका कुछ सामान भी इस घर में रखा है, जैसे कि अपनी पर्स बताते हैं और कहते हैं कि पर्स में इतने रुपए भी है और इस कमरे में ऐसी चीज रखी है। बच्चों द्वारा बताई गई पिछले जन्म की हर बात सच्ची निकलती है। डॉट यह खबर पूरे गांव में आग की तरह फैल जाती है कि गांव में करन अर्जुन आ गए हैं।